जय हिंद दोस्तों, jammu kashmir के पुंछ में गुरुवार को हुए आतंकी हमले में पांच जवान शहीद हुए थे। इनमें चार पंजाब के और एक उड़ीसा के रहने वाले हैं। इनके नाम हवलदार मनदीप सिंह, लॉन्स नायक देवाशीष, लॉन्स नायक कुलवंत सिंह, सिपाही हरकिशन सिंह, सिपाही सेवक सिंह हैं। इन जवानों में किसी की सात महीने की बेटी है तो किसी का चार महीने का बेटा है। सही जवानों के गांव में शोक की लहर है। jammu kashmir के पुंछ में शुक्रवार को आतंकवादियों ने बारिश का फायदा उठाते हुए छिपकर सेना के ट्रक पर हमला किया। इस कायरनामा हमले में देश के पांच बहादुर जवान शहीद हो गए। जवान कुछ समझ पाते उससे पहले घात लगाकर आतंकवादियों ने पहले ग्रेनेड से सेना के ट्रक को निशाना बनाया, फिर उस पर अंधाधुंध फायरिंग की। आतंकवादियों की इस कायरनामा हरकत के बाद सेना पुंछ के इलाके में सक्रिय हो गई है। इस हमले में पांच जवान शहीद हुए। उनमें से चार जवान पंजाब और एक उड़ीसा के रहने वाले हैं। उनके परिवार में शोक की लहर है। शहीद जवानों में लॉन्स नायक देवाशीष उड़ीसा के रहने वाले थे। वे पुरी जिले के अलुगम गांव के रहने वाले थे। वर्ष दो हज़ार इक्कीस में उनकी शादी हुई थी। वह अपने पीछे पत्नी के अलावा सात महीने की बेटी को छोड़ गए हैं। तीस वर्षीय स्थानीय लोगों के बीच लोकप्रिय थे। शहीद जवान के रिश्तेदार दिलीप बिस्वाल ने बताया कि वह देश की सेवा के इरादे से सेना में शामिल हुए थे। जब भी वह घर आते थे तो युवाओं को सेना में जाने के लिए प्रेरित करते रहते थे। उनके दादा पंचानन बिस्वाल ने कहा कि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि उन्हें यह दिन देखना पड़ेगा। वह इक्कीस दिन पहले गांव से छुट्टी काटकर ड्यूटी पर गए थे। पंजाब के मोगा जिले के चारिक गांव के रहने वाले शहीद जवान कुलवंत सिंह के भाई ने कहा कि सरकार और सेना को हमले का मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए। कुलवंत के चार महीने के बेटे को गोद में लेते हुए उन्होंने कहा कि उनका भाई अपने परिवार से बहुत प्यार करता था। उसने अपने बेटे का समय पर टीकाकरण सुनिश्चित करने के लिए उससे कई बार कहा था। उसकी डेढ़ साल की बेटी भी है। ग्रामीणों ने कहा कि कुलवंत के पिता भी सशस्त्र बलों में कारगिल युद्ध में मारे गए थे और कुलवंत की उम्र लगभग दो साल थी। शहीद सिपाही सेवक सिंह भटिंडा के बागा गांव के रहने वाले थे। उनके परिवार का रो रो कर बुरा हाल है। वहीं बटाला के तालवंडी बर्थ गांव में सिपाही हरकिशन सिंह घर पर ग्रामीणों ने मातृभूमि के लिए उनके सर्वोच्च बलिदान की सराहना की। हरकिशन हाल ही में अपने परिवार से मिलने गए थे। ग्रामीणों ने कहा कि शहीद होने से कुछ घंटे पहले उन्होंने अपनी पत्नी और दो साल की बेटी से वीडियो कॉल पर बात की थी। हवलदार मनदीप सिंह लुधियाना जिले के रहने वाले थे। कि आतंकवादियों ने बारिश का फायदा उठाकर घात लगाकर सेना के जवानों पर हमला किया, जिसमें पांच जवान वीरगति को प्राप्त हो गए। वहीं एक जवान गंभीर रूप से घायल है, जिसका राजौरी में अस्पताल में इलाज चल रहा है। तो दोस्तों, मैं भगवान से यही दुआ करता हूं कि वीर जवानों की आत्मा को भगवान अपने श्री चरणों में स्थान दे और इस दुख की घड़ी में उनके परिजनों को दुख सहन करने की क्षमता दे। जब तक सूरज चांद रहेंगे तब तक वीर बलिदानी आपका नाम रहेगा। आओ कसम खाएं उन वीरों की, उन बलिदानियों की, कि हम हर पल एक सच्चे भारतीय बनकर अपना फर्ज निभाएंगे। जरूरत पड़ी तो लहू का एक एक कतरा देकर इस धरती माँ का कर्ज चुकाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो को अनदेखा ना करें। देश के लिए अपने प्राणों की आहुति देने वाले उन वीर बलिदानियों के लिए इस वीडियो को एक लाइक, एक शेयर और हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आपसे फिर मुलाकात होगी नई किसी अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।